सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Refractive Index क्लास टेंथ का चैप्टर टेन Light. सो आपको यहाँ पे इमेज दिखाई दे रही है। हमारा प्रीवियस लेक्चर जो था वो इसी टॉपिक पे ख़त्म हुआ था Refractive Index. तो आपको यहाँ पे इमेज दिखाई दे रही होगी जिसमें हम लोगों ने वाटर में पेंसिल को डिप किया है और इंटरफेस को टच करते ही हमें एज ए एक्सटर्नल व्यूअर हमें क्या दिखाई दे रहा है कि जो पेंसिल का जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेकिंग दिखाई दे रही है। मतलब एक एक तरीके से कह सकते हो कि इंटरफेस पे हमें लाइट के रिफ्रैक्शन की वजह से पाथ ब्रेक नज़र आता दिखाई दे रहा है। बट एक्चुअली ये पाथ ब्रेकिंग नहीं है, ये सिर्फ because of refract change refractive index की वजह से हमें एज अ व्यूअर ये ब्रेकिंग दिखाई दे रही है। तो आइए समझते हैं what is refractive index. So basically refractive index का मतलब होता है, जो यहाँ पे आपको मैंने डेफिनेशन लिखी होगी, मैंने दिखाई आपको दिखाई दे रही है। इधर अदर अदर वर्ड्स में अगर हम जनरल टर्म्स में बोले, refractive index enables us to know how fast light travels through the material medium. यानी कि अगर आप कोई भी मटेरियल ले लेते हैं, जैसे कि जैसे कि यहाँ पे मैंने समझ लीजिए मैंने एक ग्लास लिया है। सो ग्लास मटेरियल लेने के बाद हम लोगों को क्या, हम लोगों ने पिछले लेक्चर में भी हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर लाइट पॉइंट लाइट इंसिडेंट होती है किसी भी पॉइंट पे, तो वहाँ नॉर्मल बनाने के बाद जो एक्चुअल पाथ होना चाहिए लाइट का, लाइट उस पाथ पे फॉलो नहीं करेगी, लाइट बेंड हो जाएगी और वो भी किस तरफ बेंड होगी, टुवर्ड्स the normal bend होगी। Because हम कहाँ से जा रहे हैं, हम रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जा रहे हैं। सो that is why हम लोगों ने इस बिहेवियर को स्टडी किया था। अब Refractive Index का काम क्या होता है, हमें इस बात का नॉलेज देना कि how fast, या इधर फास्ट लिखा है तो हम इसको ये भी बोल सकते हैं कि how slow the light travels through the material medium. यानी कि अगर हम रेयरर से डेंसर में जा रहे हैं, या इसका मैं अपोजिट भी करूँ, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम की तरफ में जाऊँ, तो इन दोनों केसेस में लाइट की जो स्पीड होती है वो किस तरीके से चेंज होती है या वो कितनी चेंज होती है, उसे कौन डिटरमाइन करता है। सो बेसिकली जो हमारा आज का लेक्चर होगा वो इसी पॉइंट पे होगा कि लाइट फास्ट भी हो सकती है या लाइट स्लो भी हो सकती है किसी मटेरियल में एंटर होने के बाद, और ऐसा क्यों होता है, that are the factors affecting the refractive index of any medium. अब बात आती है, पहले रीज़न जाने से पहले हम पहले एटलीस्ट फॉर्मूला देख लेते हैं Refractive Index का। तो हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देख लिया था कि Refractive Index स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, sine I upon sine R is equals to refractive index of that medium. लेकिन अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है in regarding with the speed. तो अगर हम दोनों मटेरियल्स की या दो, अगर हम कोई भी मटेरियल लेते हैं, सपोज जैसे यहाँ पे मैंने एक मीडियम वन ले लिया जिसको मैं एयर कंसिडर कर लेती हूँ, और मीडियम टू ले लिया जिसको मैं सपोज वाटर कंसिडर कर लेती हूँ, एच टू ओ, ठीक है।
तो यानी कि ऑफकोर्स ही बात है, अगर मैंने यहाँ पे एयर कंसिडर किया है तो मीडियम वन हो जाएगा हमारा रेयरर और मीडियम टू हो जाएगा हमारा डेंसर मीडियम। तो यहाँ पे अगर हमें रेशियोज ऑफ वेलोसिटी, जो कि डेफिनेशन लिखी हुई है, the ratio of velocities और the speed of the light in different medias give the refractive index. यानी कि यहाँ से एक और फॉर्मूला हम निकाल सकते हैं कि सपोज़ हमारी जो लाइट थी वो किसी we one speed में आ रही थी, लेकिन उसका मीडियम कैसा था, रेयरर मीडियम था, जो कि एयर लिया है। और यहाँ पर जब वो इंटरफेस पे टच हुई लाइट तो वो ऑफकोर्स ही बात है कि बेंड होगी, और क्योंकि वो रेयरर टू डेंसर जा रही है तो वो टूवर्ड्स the normal bend होगी। तो सपोज़ बेंडिंग हुई तो उस टाइम पे हम लोग क्या ऑब्जर्व करेंगे कि जो लाइट की स्पीड होती है वो चेंज हो जाती है। अब वो स्लो होती है या फास्ट होती है वो अभी मैं डिस्कस करके आपको बताऊंगी, बट हम मान लेते हैं कि जो वेलोसिटी है वो we to हो गई। तो ऐसे केसेस में अगर आपको Refractive Index निकालना है सेकेंड मीडियम का, तो सेकेंड मीडियम का Refractive Index आप V one upon V two करके भी निकाल सकते हो। लेकिन ये फॉर्मूला सिर्फ तभी वैलिड होगा जब हम लोग we one को या तो एयर लेंगे या वैक्यूम लेते हैं, ठीक है। इसको नॉर्मल Refractive Index कहते हैं या इसको आप एब्सोल्यूट Refractive Index भी कह सकते हो। अगर मैं बहुत डिटेल में जाऊँ तो जो हमारा Refractive Index होता है वो एक्चुअली दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक होता है हमारा एब्सोल्यूट Refractive Index और एक होता है हमारा relative refractive index. Absolute relate, Refractive Index वो Refractive Index होते हैं जब हमारे पास कंपैरिजन में, जैसे हमें, हमें दो मीडियम तो चाहिए चाहिए, जब हमारे पास कंपैरिजन में जो एम वन मीडियम होता है वो हमेशा या तो वैक्यूम होगा या एयर होगा। और सेकंड मीडियम आप कोई भी ले सकते हो, जिसका, जिस भी मीडियम का आपको Refractive Index निकालना है आप सेकंड मीडियम कुछ भी ले सकते हो। ऐसे केसेस में जब आप, अ, Refractive Index निकालेंगे सेकंड मीडियम का तो वो speed of light in vacuum upon speed of light in the second medium इस तरीके से निकाला जाएगा। लेकिन जब आप रिलेटिव Refractive Index लेते हो तो ऐसे केसेस में आप कोई भी पेयर ले सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको वैक्यूम या एयर लेना है, वैक्यूम और एयर छोड़ के आप कोई भी पेयर ले सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपने ऊपर ग्लास ले लिया और नीचे आपने वाटर ले लिया, या ऊपर आपने केरोसिन ऑयल ले लिया और नीचे आपने ग्लास ले लिया, कुछ भी आप कोई भी पेयर अपनी मर्ज़ी से निकाल सकते हैं। ऐसे केसेस में जो आपको Refractive Index मिलेगा एन टू, वो velocity of the light in the first medium upon velocity of the light in the second medium. इस तरीके का Refractive Index जो होगा उसे रिलेटिव Refractive Index कहते हैं। तो अब, अ, रे-, Refractive Index के बारे में तो हम लोगों ने जान लिया है, तो पहले तो ये देख लेते हैं कि जो हमारी लाइट होती है वो फास्ट मूव करती है या स्लो मूव करती है। अगर फास्ट या स्लो होती भी है तो उसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट, अ, टॉपिक है।
ओके, सो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैंने एक डायग्राम ड्रॉ किया है। मेरे लिए एम वन जो है ये एक रेयरर मीडियम है और एम टू जो है एक डेंसर मीडियम है। ठीक है, डेंसर मीडियम मान लेते हैं हम लोग इसको, हमने वाटर कंसिडर किया है। ठीक है, इसको मैं डब्लू लिख रही हूँ स्मॉल और यहाँ पे मैं ए लिख रही हूँ because मैंने जो मीडियम वन लिया है वो एयर लिया है। तो ऑफकोर्स ही बात है, एयर जो है वाटर के कंपैरिजन में रेयरर मीडियम है और वाटर की जो डेंसिटी होती है वो हाई होती है इन कंपेरिजन टू एयर। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा, आगे आने वाले लेक्चर्स में हम लोग दो तरह की डेंसिटी को कंपेयर करेंगे। एक होती है मास डेंसिटी जिसको हम एमडी के नाम से लिख रही हूँ, और एक होती है ऑप्टिकल डेंसिटी जिसको मैं ओडी के नाम से लिख रही हूँ। इन दो डेंसिटीज़ में क्या डिफरेंस है, ये दोनों एक, एक दूसरे से क्या कैसे रिलेट करते हैं या क्या रिलेशन है, वो आगे आने वाले लेक्चर्स में हम डील करेंगे। तो अभी के लिए मैं इसको रब कर देती हूँ यहाँ से, ठीक है। और अभी हम फोकस करेंगे हमारे Refractive Index के रीज़न पे। ओके, तो हमें ये पता है कि जब भी कोई incident ray rarer to denser medium पे जाएगी तो वो बेंड होगी। तो मैं यहाँ पे बेंडिंग इसकी टूवर्ड्स the normal दिखा देती हूँ। ठीक है, उसका ओरिजिनल पाथ आपको यहाँ पे डॉटेड लाइन से दिख रहा है और ये टूवर्ड्स the normal bend हो गई। बट ये टूवर्ड्स the normal bend क्यों होती है या क्या रीज़न है टूवर्ड्स the normal bend होने का? तो इसका एक, एक रीज़न ये होता है कि जब भी हम आ, इसका रीज़न ये होता है कि जब भी हमारी लाइट किसी मीडियम में एंटर करती है, ठीक है, तो एक प्रिंसिपल होता है लीस्ट टाइम प्रिंसिपल, ठीक है, लीस्ट टाइम प्रिंसिपल। इस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग, ये प्रिंसिपल पूरी डिटेल में आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें फेज़ वगैरह, फेज़ का कॉन्सेप्ट वगैरह इंक्लूड हो जाता है, वेव फ्रंट का कॉन्सेप्ट इंक्लूड हो जाता है। तो अगर टेंथ के हिसाब से मैं बताऊँ तो लीस्ट टाइम प्रिंसिपल के हिसाब से जब भी कोई लाइट किसी ग्रेटर डेंसिटी के मटेरियल में एंटर करती है तो वो हमेशा ऐसा पाथ चुनने की कोशिश करती है जिसमें जो टाइम उसको लगे, उस मीडियम को क्रॉस करने में जो टाइम लगे वो कम से कम लगे, मतलब मिनिमम टू मिनिमम। और हमें पता है कि जैसे सपोज़ अगर मैंने कोई नदी है, अगर मुझे किसी नदी में को ट्रैप पार करना है और मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, ठीक है, और मुझे नदी के पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाना है, तो ऑफकोर्स ही बात है जो शॉर्टेस्ट टाइम मुझे चाहिए होगा, जो मतलब जिसमें मुझे सबसे कम टाइम लगेगा, वो शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा पाथ होता है, परपेंडिकुलर पाथ होता है। और ऐसे केस में जब हम डायग्राम को देख रहे हैं, ऐसे केस में हमें दिखाई दे रहा है अगर मैं नॉर्मल को चूज़ करती हूँ, मतलब ये जो नॉर्मल वाला पाथ जो मैंने बनाया है, अगर मैं इसे चूज़ करती हूँ एज अ लाइट, तो मुझे सबसे कम टाइम लगेगा, सबसे लीस्ट टाइम इंटरवल लगेगा। तो इसीलिए लाइट जब भी किसी ग्रेटर डेंसिटी के मटेरियल में अंदर एंटर करती है तो वो लीस्ट टाइम प्रिंसिपल के हिसाब से ऐसा पाथ चुनने की कोशिश करती है जिसमें उसे कम से कम टाइम लगे। इसीलिए The light always bends towards the normal. तो ये हो गया रीज़न बेंडिंग का। ओके, अब दूसरा आता है कि क्या ये बेंडिंग लाइट को फास्ट करती है या स्लो कर देती है। तो इसका आंसर है स्लो करती है। ऐसा क्यों होता है, आइए देखते हैं। ओके, तो जब हमारी लाइट वैक्यूम से आ रही थी, यानी कि जब हमारी लाइट वैक्यूम में ट्रैवल कर रही थी, मैं एक नेक्स्ट पेज लेती हूँ। जब हमारी लाइट वैक्यूम में ट्रैवल कर रही थी तो वो एक स्ट्रेट पाथ में ट्रैवल कर रही थी और उसकी स्पीड थी, what is the speed of the light? The speed of the light in the vacuum is three into ten raise to power ten, sorry, ten, three into ten raise to power eight metre per second. यानी कि कोई भी पार्टिकल इन बिटवीन नहीं था, उसका पाथ एकदम स्ट्रेट जा रहा था विदाउट एनी हिंड्रेंस। बट जैसे ही लाइट ने एटमॉस्फेयर एयर के अंदर एंटर एंट्री ली, उसका पाथ जो है एक तो सबसे पहले थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड हो जाता है। डिस्टॉर्टेड यानी कि उसका स्ट्रेट नहीं रहता है, थोड़ा सा बेंडिंग हो जाती है। अब ये बेंडिंग क्यों हुई, वो तो हम, वो रीज़न क्या है कि हमारे जो एटमॉस्फेयर है उसमें छोटे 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 से डस्ट पार्टिकल, एयर पार्टिकल, बहुत तरह के अनवांटेड पार्टिकल्स हैं जो हमारे जिस जो हमारी लाइट एज अ वेव आ रही है उसके जो फोटोन्स हैं वो उन पार्टिकल्स को स्ट्राइक करते हैं। स्ट्राइक होने की वजह से उन पार्टिकल्स में क्या महसूस होता है, एक तरह का हिंड्रेंस महसूस होता है। ये जो हिंड्रेंस है, ये जो हिंड्रेंस मतलब किसके रूप में आता है, डेंसिटी के रूप में आता है। मतलब डेंसिटी जो हम लोगों ने जनरल फिनोमिना क्या पढ़ा है डेंसिटी के बारे में कि density is equals to mass per unit volume. भाई किसी भी वॉल्यूम के अंतर्गत जो, जो उस मटेरियल का मास है वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है वो उसकी डेंसिटी होती है। अब जो जितना ज़्यादा डेंसर मटेरियल होगा उतना ही ज़्यादा वो क्या प्रोवाइड करेगा, उसको हिंड्रेंस प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है, जितनी ज़्यादा डेंसिटी उतनी ही लाइट हमारी क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। अब ये स्लो का, स्लो का मतलब क्या होता है कि उस मटेरियल में उतना ही ज़्यादा क्या है, हिंड्रेंस प्रोवाइड कर रहा है वो मटेरियल, किसको प्रोवाइड कर रहा है, लाइट को, उतना ही ज़्यादा हिंड्रेंस प्रोवाइड कर रहा है। तो इस वजह से क्या होती है, हमारी लाइट जो होती है वो स्लो हो जाती है। तो ये एक बहुत ही जनरल सा कॉन्सेप्ट है। हाँ, कुछ इसके रीजंस हैं, मतलब कुछ इसके एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे कि हम लोग एग्जांपल के लिए जैसे मैं केरोसिन ऑयल ले लेती हूँ, ठीक है, in comparison to water. Of course ये बात है वाटर की जो डेंसिटी है वो ज़्यादा है in comparison to kerosene oil. लेकिन एक और टर्म जो मैंने आपको बताया था कि हम आगे डील करेंगे, ऑप्टिकल डेंसिटी। इसकी जो ऑप्टिकल डेंसिटी है वो ज़्यादा है in comparison to water. That is why जो केरोसिन ऑयल जो होता है वो ज़्यादा स्लो करता है लाइट को वाटर के कंपैरिजन में। ठीक है, तो ये कुछ एक्सेप्शंस हैं और ये क्यों हैं और ये ऑप्टिकल डेंसिटी क्या होती है इसको हम डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर्स में पढ़ेंगे। बट अभी के लिए जो जनरल टर्म हमें ध्यान में रखना है वो ये है कि जो जितना ज़्यादा मटीरियल डेंसर होगा, ऑप्टिकली डेंसर होगा, वो उतना ही ज़्यादा लाइट को स्लो कर देता है। और जितना ज़्यादा मटीरियल रेयरर होगा वो उतना ही ज़्यादा फास्ट कर देता है लाइट को अपने अंदर से ट्रैवल करने के लिए। मतलब अगर इसका मैं अपोजिट केस भी लूँ, सपोज़ ये मैं डेंसर मीडियम ले लेती हूँ और ये रेयरर मीडियम ले लेती हूँ, और जो हमारी लाइट है वो ऑप्टिकली डेंसर मीडियम से ऑप्टिकली रेयरर मीडियम के अंदर जा रही है, तो जो इसका पाथ होना चाहिए था वो इस तरीके से होना चाहिए था, बट क्योंकि मीडियम चेंज हो रहा है, यहाँ पे मीडियम वन है, यहाँ पे मीडियम टू है, इसलिए जो हमारी लाइट है वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल बेंड होगी। बेंडिंग तो होगी होगी, इसके साथ साथ यहाँ पे क्या हो जाएगा, थोड़ी सी स्पीड इन कंपैरिजन इस, इस रेशियो के कंपैरिजन में फास्ट हो जाती है। और इसको निकालने का तरीका क्या है, फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, relative refractive index N two, N two यानी कि velocity of light in vacuum, uh, medium one upon velocity of light in medium two. ये किसी भी केस के लिए कंपैरिजन है, और इसको अगर रिलेटिव टर्म्स में लिखना है तो एन टू वन लिख सकते हो आप, मतलब relative refractive index of medium second but with respect to medium one, इसको इस तरीके से रीड करते हैं। और अगर अपोजिट लिखना हो वाइसा वर्सा, ठीक है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं N one two relative velocity of two with respect to velocity of one, ठीक है, ये अपोजिट हो गया refractive index of medium two, sorry medium one with respect to medium two. इसको इस तरीके से स्टडी किया जाता है। Thank you.